गुड मारिंग इस्टुडेंट टोडेवी टॉपिक इस एक्ट ईयंडे क्सूजल पर्स्ट अब्र मुघंगे एक्टिव-चेक्ट-ईयंस sair का सब्ज क्या नहीं गे और आपजेक्ट पार सब्जेब देए अफरा हुजङक्ट सबसे फैसेंड प्र तो सब्जेक्ट के अमसार इस, र, एम का यूज़ करते हैं और एक्टिपसिव वाइस में जो में पार्ट पीटा वो यह है कि हम जो इसमें वर्ग की फॉर्म यूज़ करेंगे वो सारे सेंटेंस में हमारे वर्ग की थर्ट फॉर्म यूज़ होगी इस, आर, एम कैसे के साथ हम इस यूज़ करेंगे और हमारा होगा तो हम यूज़ करेंगे यह एक्टिपसिव वाइस बनाते सब्सक्ति इसमें केवल 8 संटेंस के ही हमें लोग अट्पिसव बनाता हैं कि इसी भी परफेक्ट कॉंटिणियस for example, present, इसमें गिवाथ एक तेंसे के अंदर ही हम लोग चेंज करते हैं सबसे पहला हम देखने हैं इसका प्रस्ट इसका हम इसका प्रस्ट इपनेट का अब हमारा पैसे बाइब क्या बन जाएगा सब्जेक्ट अब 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 इसके लिए से मैंना आपको बताया है प्रेजेंट इस रहें में तो यह विए इस लिए आया है क्योंकि हमारे सब्जेक्ट है इसमें हमारा सब्जेक्ट अब इसके अंदर कैसे बनाएंगे ही दस नौट प्लेडा मैंच से आपको पता चलता है तो यह बनेगा इससे आएगा क्योंकि से बनेट कैसे बनें डविए तो यह बंट क्या रहा है क्या ह yat जेगा, is I, I am using all time, is our book written by him, question अब who teaches you English, who वाले sentences जो होते हैं, इसे हम change करते हैं वाले को by whom में who teaches you English, यहाद पर सीदोंगा by whom are you taught English, by whom वाले में, हम इस्टार्टिम में भी by whom लगातें, इसे हमारा और जेट पहले by one नहीं लगाएंगे, and question mark सब्सक्राइब नियुक्त बनाते हैं तो इस ब्लस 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 ऑबचेंगे यह बीडिग आप इस देज के आपको हो जाएगा कि इस बीड़ पाइब के वाप की फर्ट फोर्म हमें बता रहे हैं कि हसार एक पैसिल में जो लगनी है वह अपकी फर्ट फोर्म ही आए लिए नेच्स दें यू आप नॉट इन वर्ट यह पैसिट कैसे बनेगा इस वर्ट इ इस बीड़ियू अब आल इसमें स्कार्टिंग में आ गया तो इसमें जब हम बनाएंगे इसका पैसिट तो हम आग इसका पार्डिंग जो है पहले सब्जेक्ट इंपर जो अब जो अबचेक्ट आपको इन आपको यहाँ पर मी कर क्या चांग होता है आई तो यहां आँ जा लें दा मैंच मैंने आंको सारे को इंडेपिनेट में माल ने तो या जाएगा वाइं में नाच वाइग जाएगा जाएगाए प्लेंट नाफना में कॉशन मांगा क्यों